जम्मू कश्मीर से सनी कांचिब जो कि जम्मू कश्मीर के ह्यूमन राइट्स ऑफ काउंसिलिंग के अध्यक्ष हैं, उन्होंने दिल्ली आकर जम्मू कश्मीर के विकास पर सवाल उठाए। सरकार की केंद्र सरकार की नीतियों पर भी जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में बेरोजगारी है, डेवलपमेंट के नाम पर सिर्फ धोखा हो रहा है, नशे का प्रचलन लगातार जम्मू कश्मीर में बढ़ता जा रहा है। वहीं सरकार ने धारा तीन सौ सत्तर हटाने के बाद जम्मू कश्मीर के विकास की बात की थी। सरकार की बातों में सिर्फ छलावा है। वहां का युवा आज मजबूर है, ना नौकरी है, ना शिक्षा है और ना काम है, इसलिए वहां के लोग बाहर जाकर नौकरियां कर रहे हैं। जहां एक तरफ जम्मू कश्मीर के विकास का सरकार गुणगान करती है, वहीं यह राज्यपाल शासन लागू है। विकास के नाम पर सिर्फ दिखावा हो रहा है।
देखिए, सबसे पहले तो मीडिया कर्मी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और जैसे कि आपने जम्मू कश्मीर के मुद्दे की बात की, जम्मू कश्मीर के अंदर जो दर्शाया जाता है पूरे हिंदुस्तान के अंदर, और बीजेपी जो है हिंदुस्तान के अंदर जहां भी कहीं इलेक्शन होती है तो जम्मू कश्मीर का तीन सौ सत्तर का जो एक बात है वो हर जगह इलेक्शन के एजेंडे में रखी जाती है। लेकिन जो सच्चाई है जम्मू कश्मीर की, वो तीन सौ सत्तर की बात की वो नहीं बताई जाती कि किस तरीके के हालात हैं वहाँ पे, किस तरीके से लोग वहाँ पे आज जो है अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं और किस तरीके की हमारी नौजवानों की जो है वो समस्या है। और रही बात जम्मू कश्मीर के अंदर इस टाइम जो हालात है, देखिए सबसे पहले मैं बात करूंगा कि तीन सौ सत्तर और पैंतीस से कहते हैं कि तोड़ के जो है जम्मू कश्मीर के अंदर डेवलपमेंट होगी, जम्मू कश्मीर के अंदर मल्टीनेशनल कंपनियों का आगाज़ होगा, जम्मू कश्मीर के अंदर नया जम्मू कश्मीर बनाया जाएगा। लेकिन नए जम्मू कश्मीर के नाम पे आज वहाँ पे जो है ड्रग्स और नशे का अड्डा बन चुका है। जैसे उड़ता पंजाब पे मूवी आई थी, वैसे ही जम्मू कश्मीर पे जो है नशे के नाम पे जो है मूवियाँ तैयार होने के लिए अभी तैयारी की जा रही है। नौजवान जिनको पेन और पेंसिल होनी चाहिए हाथों में, जिनको नौकरियां होनी चाहिए दफ्तरों के अंदर, आज वो ड्रग्स के कारण नशे के टीके लगा के जो है अपनी जान भी गंवा रहे हैं और नशे के तरफ बढ़ते हुए चोरियां, क्राइम, मर्डर, रेप ऐसी चीज़ें जो है वहाँ पे बढ़ती जा रही हैं। उस पर कोई रोक लगाने की बात नहीं करता, ना उस पर कोई भी सेंटर के आगे ये बात रखता कि किस तरीके से नशा मुक्त जम्मू कश्मीर बनाना चाहिए।
सन्नी जी, जिस तरीके से तीन सौ धारा तीन सौ सत्तर हटी और राज्यपाल शासन लागू है, मनोज सिन्हा जी एल जी हैं अभी मौजूदा स्थिति में जम्मू कश्मीर के, लेकिन जिस तरीके से जम्मू कश्मीर को पेश किया जा रहा है कि डेवलपमेंट हो रहा है, वहाँ पे रोजगार दिया जा रहा है, नया जम्मू कश्मीर देखने को मिलेगा, लेकिन जो जिस तरीके से आपने अभी जो आरोप जो जम्मू कश्मीर की राजनीति पर लगा दिए हैं, जो आपने बताया, क्योंकि आप वहाँ के रहने वाले हैं और आ, काफ़ी समय से आप एक्टिव भी रहे हैं इन चीज़ों को लेकर के, लेकिन जो मैं अगर बात करूँ देश की, तो देश ही नहीं दुनिया की बात करूँ तो एक जो आईना दिखाया जा रहा है जम्मू कश्मीर का, और जिस तरीके से आप बता रहे हैं वो उसके उलट ही नजर आ रहा है।
हम्म जी, पॉलिटिकल बिल्कुल जी बिल्कुल सही है। बिल्कुल मैं आपको जो स्पष्ट चीज़ है, क्योंकि हम लोग ग्राउंड सिचुएशन से जुड़े हैं, पॉलिटिकल हूँ, सोशल एक्टिविस्ट हूँ, वहाँ पे ह्यूमन राइट्स से मैं वास्तव रखता हूं जम्मू कश्मीर के अंदर, तो जब समस्या हमारे सामने आएगी, जो सच्चाई है वही तो उगल के बाहर लाऊंगा। सत्यपाल मलिक जी हमारे लास्ट जो हैं राज्यपाल रहे हैं। एक राज्यपाल किसी स्टेट का रहना, किसी राज्य का रहना कोई मामूली बात नहीं होती। जो चीज़ें वहाँ पे पास होती हैं सब उनके थ्रू ही होती होंगी। जो उन्होंने खुलासे किए तो वो सच ही किए होंगे, तभी जाके उनकी आवाज़ को दबाया जा रहा है। और जम्मू कश्मीर के अंदर बीजेपी के हालात बहुत खस्ता है। क्यों? हमारे पच्चीस एम एल ए विधायक जो हम लोगों ने जितवाए और हमने सोचा कि जम्मू कश्मीर की जो हालात है अब सुधरेगी, लेकिन जितनी बदतर हालात आज की डेट में जम्मू कश्मीर में है उन पच्चीस नाकाम बीजेपी के एम एल ओ की वजह से है। सबसे बड़ी बात, देश के अंदर किसी भी स्टेट की, किसी राज्य की उन्नति होती है ना ही उसको गिराया जाता है। हिस्ट्री में पहली बार हमारी उनतीस स्टेटों को अट्ठाईस में कन्वर्ट करने वाले वो हमारे एम एल ए थे जिन्होंने राज्य को जो है यू टी में कन्वर्ट किया। सिटी को यू टी में कन्वर्ट किया जाता है, बड़े शहर को यू टी बनाया जाता है, लेकिन एक राज्य को जो कई सौ साल से महाराजाओं ने बनाया है उसको यू टी में कन्वर्ट किया। तब भी बीजेपी के वो पच्चीस एम एल ए चुप करके बैठे रहे, तब भी बैठे रहे। लेह लद्दाख हमारा हिस्सा था, हम पी ओ जे के लेने की क्षमता रखते हैं। सेंटर से हमारे होम मिनिस्टर साहब बोलते हैं कि पी ओ जे के लेंगे, हम सक्षम है और पहले सबसे दौड़ के आगे जाएंगे पी ओ जे के लेने के लिए। लेकिन लेह लद्दाख अलग करवा दिया, उसको भी यू टी बना दिया तोड़ के। और यू टी के लेह लद्दाख बनने के बाद जो जो सुविधाएं यू टी में देनी थी, तीन सौ इकहत्तर नौकरियां, जमीन आज उनको लेह लद्दाख वालों को मिल चुकी है। जम्मू कश्मीर को आज भी लड़वाया जाता है और जात पात मजहब की जो है राजनीति जम्मू कश्मीर के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर की जा रही है। कश्मीर और जम्मू को लड़वाया जा रहा है, कश्मीर वाले ले गए, जम्मू वाले ले गए। और सबसे बड़ी बात आपके चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूं, जी ट्वेंटी की जो मीटिंग है हिंदुस्तान के सबसे पहले जम्मू कश्मीर में हुई, जो ताज है हिंदुस्तान का। और कश्मीर वैली में टूरिज्म को बढ़ावा दिया, जम्मू प्रोविंस को तब भी ना दिया, क्योंकि जम्मू प्रोविंस के अंदर भी माता वैष्णो देवी का मंदिर है, वहां पे माता चंडी का मंदिर है, पत्नी टॉप है, भद्रवाह है, हमारे मानसर है, वहां पे काफी अच्छे जो है धार्मिक स्थल हैं, टूरिज्म है। लेकिन जम्मू को जो है तो जब तब नहीं दिया गया, जम्मू को फिर भी जो है सौतेली मां की तरफ रखा। और जम्मू के अंदर बोला जाता है या कश्मीर के अंदर बोला जाता है कि रेलवे बनाए, रोड बनाए, टनल बनाए। अरे रेलवे रोड टनल बनाए, लेकिन उसमें काम करने वाले भी तो जम्मू कश्मीर के लोकल लोग होने चाहिए था ना, वो क्यों नहीं रखे आप लोगों ने? और उसके बाद जम्मू कश्मीर के अंदर रेल रोडवे टनल अगर आपने बनाए तो मुझे बताइए चलने के लायक तो वो लोग होने चाहिए। हमारे लोगों के पास रोजगार होगा, इनकम होगी, कमाई होगी, तब तो लोग चलेंगे ट्रेन पे, तब तो चलेंगे उसके रोड पे ऊपर। लेकिन जब रोजगार ही नहीं, पैसा ही नहीं, इनकम ही नहीं, तो कैसे चलेंगे वहां पे? वो सबसे बड़ी बात ओपन करता हूं आज आपके सामने कि यू टी के अंदर छह छह टोल प्लाजा हैं। है किसी हिंदुस्तान की यू टी के अंदर टोल प्लाजा? वहां पे छह टोल प्लाजा हैं और वो भी बहुत बड़ी बड़ी जो है वहां पे फीस रखी गई है रोड की। और हालत देखो रोड की, वहां पे आज भी खस्ता है। और यू टी के अंदर मिनिमम वेजेस एक्ट लागू होना चाहिए, जो कि अभी तक अस्थायी कर्मचारियों का मिनिमम वेजेस एक्ट जो है वो लागू नहीं हुआ। ये पार्शलिटी है वहां पे। और जब भी वहां पे होम मिनिस्टर की रैली होती है तो होम मिनिस्टर साहब बोलते हैं कि यूटी के अंदर मिनिमम वेजेस एक्ट लागू हो चुका है। ऐसे गुमराह हो रहे हैं वहां पे सब लोग। तो मुझे बताइए, आज तक किसी पेन पेंसिल पे तो वहां पे लागू हुआ नहीं, किसी के खाते पे आया नहीं। पच्चीस तीस साल से अस्थायी कर्मचारी आज की डेट में धरने प्रदर्शन पे बैठे हैं, वो अभी तक उनकी सुनवाई ही नहीं। और यही एजेंडे में बोला जाता है कि सबसे पहले इनको जो है परमानेंट किया जाएगा।
सनी जी सनी जी ये बता दीजिए, आप भी युवा हैं, जम्मू कश्मीर से हैं, आप युवा क्या सोचता है वहाँ का?
जी जी
क्योंकि जिस तरीके से हालात आपने बयां किए हैं और सरकार जो बयां करती है, एक तरह आपने नशे की बात करी, सरकार डेवलपमेंट की बात करती है, आपने बेरोजगारी की बात करी, सरकार रोजगार की बात करती है, सरकार नए जम्मू कश्मीर की बात करती है धारा तीन सौ सत्तर के बाद, आपने पुराने जम्मू कश्मीर की बात करी, इसे कैसे एक्सप्लेन करेंगे?
जी एक बार सरकार का कोई नुमाइंदा मेरे सामने बैठ के बात करे, विद प्रूफ दूंगा उस बंदे को कि जेके पीएसआई की रिक्रूटमेंट हुई, सबसे बड़ी धांधली चार सौ करोड़ की उसमें हुई। हमारे यहाँ पे जल शक्ति विभाग के जेई उनकी जो है धांधली हुई, वहां पे जेके एसएसबी की सबसे बड़ी धांधली हुई। पिछले पांच साल से रिक्रूटमेंट के फॉर्म भरे जाते हैं, किसी न किसी तरीके से धांधली से जो है लिटिगेशन या कोर्ट के अंदर स्टे के जरिए उसको कैंसिल किया जाता है। और कभी ना कभी एपटेक जो हमारी कंपनी है यूपी से जो ब्लैक लिस्टेड है उसको वहां पे भर्ती के लिए भेजा जाता है और वहां से भी धांधली निकल के आती है, वो लिस्टें सारी कैंसिल होती है, जिसके चलते नौजवान पिछले पांच साल से फॉर्म भरता है, फिर उसके बाद लिटिगेशन लगती है और धांधली होती है, फिर से बच्चा लड़ता है और फॉर्म भरते जाते हैं और काम होते हैं। यही हमारे पांच साल से हमारे बच्चों की जो फ्यूचर है तबाह हो रहा है। मुझे बताइए ना, एक बार सामने आके हमसे बात तो करें।
अंतिम में आपसे एक सवाल मैं और दूंगा, क्या
जी।
जो वहाँ के इस समय समय चल रहा है, बिल्कुल मतलब लगा लो कि ना के मुताबिक ही है। हर एक जो, जो नौजवान है वो बेरोज़गार है, रोज़गार नहीं है, नशे की तरफ जा रहा है। हम पढ़ लिख के भी अभी बेरोज़गार बैठे हुए हैं। और जो हम हमारी जो ख्वाहिश थी कि अगर यूटी बनी है तो प्राइवेट सेक्टर में मिनिमम वेजेस एक्ट होता है, जैसे चंडीगढ़ में है, आप बाहर चले जाओ वहाँ पे भी। मैं अभी परसों एक इंटरव्यू दे के आया हूँ, आप यकीन नहीं करोगे कि मेरे को सैलरी का ऑफर आया साढ़े बारह हज़ार रुपया एक यूटी के अंदर। जो ग्रेजुएशन का एक बच्चा है वो अगर इंटरव्यू के लिए किसी इंटरव्यू के लिए जाता है वहाँ पे पास होता है, लेकिन जब उसकी सैलरी की बारी आती है तो वो साढ़े बारह हज़ार रुपया है वहाँ पे।
मतलब बात करें तो शिक्षा, सुविधा और सम्मान कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर में नौजवानों को नहीं मिल रहा है।
हम्म बिल्कुल नहीं मिल रहा है। तभी तो हमारे जम्मू कश्मीर के जो बच्चे हैं बाहर आते हैं, बाहर आके नौकरियां कर रहे हैं। जब अपनी स्टेट में कुछ नहीं मिल रहा तो वो तो बाहर आएंगे ही। और जो बाहर वाले हैं उनको पूरा पैकेज मिल रहा है वहाँ पे, क्योंकि उनकी रिक्रू
सरकार सरकार तो दावे करती है कि जम्मू कश्मीर को नया जम्मू कश्मीर बनाने का दावा करती है।
वो बाहर वालों के लिए होगा, हमारे लिए तो नहीं है, क्योंकि हमें वो चीज़ मिलती नहीं है। क्योंकि जो बाहर के लोगों की रिक्रूटमेंट हो रही है वो दिल्ली से हो रही है, अपना नोएडा से हो रही है, गुड़गांव से हो रही है। हमारे वहाँ की रिक्रूटमेंट ही नहीं है प्राइवेट सेक्टर में, कहाँ से होगी हमारी?
अच्छा, अंतिम में मैं आपसे एक दो सवाल और दूंगा, क्या सरकार की अनदेखी झेल रहा है जम्मू कश्मीर?
बिल्कुल झेल रहा है, बिल्कुल झेल रहा है। हम आ,
जो जो मुद्दे अभी अभी भाई ने गिनवाए, ग्राउंड के मुद्दे, क्या मीडिया के माध्यम से कहीं लोगों तक नहीं पहुंच पा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल ग्राउंड के मुद्दे हैं। बिल्कुल, वहाँ की जो जो सही मीडिया है उनको भी दबाया जा रहा है। वो अपना खुल के अपने चैनल नहीं चला सकते, अपनी मीडिया को मतलब कि प्रकाशित नहीं कर सकते, क्योंकि उनके ऊपर भी वहाँ पे बहुत सख्ती हुई है। ये हम अपनी आंखों से देख के आए हुए हैं। उनके चैनल बैन कर दिए जाते हैं, सब कुछ हो रहा है वहाँ पे।
शिकंजा है मतलब अगर बात करें सरकार।
बिल्कुल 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 है, क्योंकि यहाँ पे तो कहीं कहीं हम जो सोशल एक्टिविस्ट है उनके भी अकाउंट बंद कर दिए जाते हैं।
ठीक है, इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देंगे। ये जम्मू कश्मीर।
Top story ब्यूरो के लिए दिल्ली से हेमंत कुमार की रिपोर्ट।